Hello students, welcome to Little Zoologist. इस लेक्चर में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास टेंथ साइंस का chapter two acid bases and salt. बच्चों, आपने ACID BASES AND SALT के बारे में क्लास सेवन्थ में भी पढ़ा था, बट वहाँ पे आपको जनरल आइडिया दिया गया था। ऑब्वियस सी बात है, क्लास सेवन्थ थी तो ज़्यादा तो डिटेल में पढ़ाएंगे नहीं। अब आप क्लास टेंथ में आ चुके हो, आपका लेवल अपग्रेड हो चुका है, इसलिए अब आप और डिटेल में पढ़ोगे। अब आप केमिकल रिएक्शंस के बारे में पढ़ोगे, ACID की केमिकल रिएक्शन कैसे होती है, Bases की कैसे होती है, सॉल्ट की कैसे होती है। बच्चों, एक कॉमन प्रॉब्लम है जो आप सभी को फेस करनी पड़ती है, जो मैंने भी की थी, वो ये थी कि ये क्लास सेवन्थ में पढ़ा था चैप्टर थोड़ा सा, अब आप क्लास टेंथ में हो, हमें तो छः महीने पुरानी चीज़ याद नहीं रहती है, तो दो साल पुरानी है, तो कैसे क्या करेंगे। तो कोई टेंशन की बात नहीं है, बिल्कुल नए सिरे से, यानी कि पूरा बेस से लेकर आपका कंसेप्ट क्लियर किया जाएगा। बस आपको करना ये है कि दो बार लेक्चर देखना है। पहली बार में जब आप लेक्चर देखोगे तो कुछ नहीं करना, आप, आपको ईयरफोन लगाने हैं एंड सुनते रहना है, ठीक है, ये, ये मैंने पढ़ा है। सेकंड टाइम में जब आप लेक्चर देखोगे तब आपको नोट्स भी बनाने हैं, ये काम आपको करना है, हर लेक्चर में ये काम करना है। इससे क्या होगा, आपका पूरा चैप्टर पक्का हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा आप करोगे तो मेरी गारंटी है आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे, आपका कंसेप्ट भी क्लियर रहेगा। तो बहुत बकवास कर ली, अब थोड़ा हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो बच्चों, सबसे पहले आपको ACID के बारे में पढ़ना है। ACID को हिंदी में अम्ल कहा जाता है, इसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ोगे आप, सेम Bases में यही होगा। फिर आप indicators के बारे में पढ़ोगे, उसके बाद फिर आपको इनकी रिएक्शंस के बारे में पढ़ना है, क्योंकि रिएक्शन काफ़ी लंबी है, एक जनरल आइडिया दिया गया है रिएक्शंस में, एंड ये सपोर्ट मटेरियल में काफ़ी डिटेल में अच्छे से बताया गया, तो यहीं से हम आगे के लेक्चर कवर करेंगे। तो बच्चों, ACID को हिंदी में अम्ल बोला जाता है। सबसे पहली प्रॉपर्टी ये है कि इनका जो टेस्ट होता है वो होता है सॉर टेस्ट, यानी कि टेस्ट में ये होते हैं खट्टे। ये ब्लू लिटमस सॉल्यूशन को रेड में चेंज कर देते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना जब आप दोबारा लेक्चर देखो। क्यों? क्योंकि इससे लास्ट ईयर ही क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन ये था, चार ऑप्शन थे, तीन में Bases थे, एक ACID था। बस यही पूछा गया था कि इनमें से कौन सा ब्लू लिटमस सॉल्यूशन को रेड में चेंज कर देगा। देन जो अगला पॉइंट है वो ये है कि ये H plus ion release करते हैं एक्वस सॉल्यूशन में। दो चीज़ें, पहली बात कि H plus ion क्या होते हैं, तो देखो उसका जो डाउट है वो आपको क्लियर खुद करना पड़ेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो वीडियो देख लेना, क्योंकि क्लास नाइन्थ में आपने ये पढ़ा था। अब बात आती है एक्वस सॉल्यूशन की। तो बच्चों यहाँ पे जब भी एक्वस टर्म यूज़ करी जाएगी केमिस्ट्री में, तो आप ये समझ लेना कि H2O यानी कि वाटर की बात हो रही है। वहीं जब भी सॉल्यूशन टर्म का यूज़ किया जाएगा तो ये याद रख लेना लिक्विड फॉर्म की बात की गई है, ठीक है बच्चों। अब ये जो टर्म है ACID टर्म है, ये लैटिन वर्ड एसिडस से ली गई है, जहाँ पे इसका मतलब होता है सॉर, तो वैसे ही आपने पढ़ लिया अभी। अब बात आती है strong acid, weak acid, concentrated acid and dilute acid की। आप कंसेप्ट याद कर लो, Strong acid and weak acid का क्वेश्चन फिर कैसा भी आ जाए आप आराम से कर लोगे, क्योंकि हो सकता है कि एग्जाम में ना जो गिवन एग्जाम्पल है उससे बाहर भी दे दिए जाएं, वैसे तो नहीं देंगे लेकिन इनकेस अगर आता है ना तो आप आराम से कर लोगे। तो कंसेप्ट ये है स्ट्रॉन्ग ACID और वीक ACID का कि जो भी स्ट्रॉन्ग ACID होते हैं वो प्रॉपरली टूटते हैं, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी टूटना होता है इनका। जैसे कि एच सी एल है। अब बच्चों आपने क्लास नाइन्थ में केमिकल फार्मूला बनाना सीख लिया था, तो वहाँ आपने सीखा था कि कैसे केमिकल फार्मूला बनता है। तो आपको पता है कि जैसे ये टूटेगा फिफ्टी फिफ्टी में तो एक तो एच प्लस आयन देगा, दूसरा सी एल माइनस आयन देगा, ठीक है, बराबर टूट गया। अब आप बोलोगे सर ये H two S O four में कैसे टूटेगा, तो यहाँ देखो, यहाँ पे आपको S O four two negative दे देगा और टू एच प्लस आयन दे देगा, तो इक्वल टूटा है ना ये, इसीलिए ये होते हैं स्ट्रॉन्ग ACID. तो स्ट्रॉन्ग ACID क्या होते हैं, ये इक्वली टूटते हैं। अब यहाँ पे आप भारी भरकम शब्द सुनोगे क्लास इलेवेंथ में टूटने से रिलेटेड। पहली बात की डिसोसिएट होते हैं, तो डिसोसिएट का मतलब ही यही है कि टूटना होता है। Then cleavage term use की जाती है, क्लीवेज का मतलब भी टूटना होता है। तो टर्म्स याद कर लेना, ये बहुत आसान टर्म है, लेकिन बच्चों को लगती है भारी भरकम कि सर ये कहाँ से आ गए टर्म, हमें कुछ समझ ही नहीं आ रहा है ना। तो I hope आपको इतना समझ आया होगा। वीक ACID में उल्टा होता है, वीक ACID में ये होता है ये बराबर नहीं टूटते। कैसे, जैसे कि C H three C O O H water में जैसे मिलाया, अब ये एच प्लस आयन देगा, ऑब्वियस सी बात है, ये C O O negative and H plus ion देगा, सही बात है, एच प्लस आयन तो दे रहा है, लेकिन क्या आपको ये सिंगल क्लीवेज दिख रहा है, बराबर में टूटता हुआ दिख रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः है ना, तो ये तो ऐसे ऐसे टूटना चाहिए था। मतलब मैं आपको एक हाइपोथेटिकल बता रहा हूँ, टूटता नहीं है रियल में ये ऐसे, मैं हाइपोथेटिकल बता रहा हूँ। अगर ये स्ट्रॉन्ग ACID होता तो इक्वल में टूटता, लेकिन यहाँ तो नहीं टूट रहा, यहाँ तो ये पाँच अलग हो गए, ये एक अलग हो गए, इसीलिए इनको वीक ACID बोला जाता है। सेम Bases में भी यही केस है कि अगर इक्वल में टूट रहा है तो स्ट्रॉन्ग बेस हो गया, नहीं टूट रहा तो वीक बेस हो गया। एग्जाम्पल आपको याद कर लेने हैं, H C L hydrochloric acid, H two S O four sulphuric acid, H N O three nitric acid हो गया, C H three C O O H acetic acid, then oxalic acid and lactic acid. Example आपको पता होने चाहिए। अब बात आती है कॉन्सेंट्रेटेड ACID की एंड डाइल्यूट ACID की। बच्चों कॉन्सेंट्रेटेड ACID का मतलब है कि जो ACID का अमाउंट है पूरे प्रॉपर सॉल्यूशन में वो है ज़्यादा एंड वाटर का है कम, वहीं डाइल्यूट में उल्टा। फॉर एग्जाम्पल इसका जो रेशो बनेगा ना कॉन्सेंट्रेटेड ACID का, अगर मैं टेन से लेके चलूँ तो वो नाइन रेशो वन बनेगा, ठीक है। आपका ये हो सकता है four ratio no six ratio four हो जाएगा, लेकिन इससे कम नहीं होगा क्योंकि फिर वो इक्वल हो गया ना, वो तो न्यूट्रल सा कहला जाएगा, ठीक ना, ठीक है। तो आपको जनरली इतना ही देखने को मिलेगा, ध्यान रखना। डाइल्यूट ACID में उल्टा हो जाएगा, डाइल्यूट ACID में आपको वाटर का रेशो नाइन रेशो वन मिलेगा, ठीक है, एट रेशो टू मिलेगा, ऐसे देखने को मिलेगा। वही चीज़ हो रही है। I hope आपको इतना समझ आया। अगर आपकी कोई डाउट है तो आपको तुरंत पूछना है। अब बात आती है Bases की, तो बच्चों Bases उल्टे होते हैं, यानी कि जो इनका टेस्ट होता है वो होता है कड़वा होता है टेस्ट, एंड टच करने पर सोपी फील होता है। जैसे आप सोप को टच करते हो, अपने हाथ पे रगड़ते हो तो वो लगता है ना चिकनापन, वैसे ही Bases को टच करने पर ऐसा होता है। एन ए ओ एच है, N A O H sodium hydroxide है, इसके ना ग्रेन्यूल्स टाइप के होते हैं, वो जैसे ही आप बाहर ऑक्सीजन के उसमें निकालते हो ना वो रिएक्ट करने लगते हैं, एंड टच करते हो ना तो सोपी फील आता है। ये खैर लैब में होता है, जब आपके स्कूल खुलेंगे तो होपफुली आपके टीचर करवा दें, नहीं करवाते तो कभी मौका मिलेगा तो मैं आपको करा के दिखा दूंगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है Bases में कि ये रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देते हैं, उल्टा हो गया ना। वहीं ये H plus की जगह ओ एच माइनस आयन देते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस का कंसेप्ट यही है कि स्ट्रॉन्ग बेस क्या होगा, जो प्रॉपरली हाफ हाफ टूट जाएगा, एक आपको ओ एच माइनस आयन देगा, दूसरा कोई अदर आयन देगा। वहीं वीक वीक बेस में ऐसा नहीं होता है, ध्यान रखना। यहाँ एक नई टर्म आ गई है आपको जो सुनने में आएगी, वो है एल्कलीज। एल्कली ऐसे बेस होते हैं जो वाटर में सॉल्यूबल होते हैं। यहाँ पे एक चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी इससे कि मतलब सारे Bases वाटर में सॉल्यूबल नहीं होते हैं, नोट कर लेना आप जब भी दोबारा लेक्चर देखो, ठीक है। सारे Bases वाटर में सॉल्यूबल नहीं होते हैं, जो वाटर में सॉल्यूबल होते हैं उनके लिए एल्कली टर्म यूज़ की जाती है। सॉल्ट क्या होते हैं, तो बच्चों जब भी ACID और बेस की रिएक्शन होती है तो सॉल्ट एंड वाटर बनता है। क्या बनता है? Salt and water. जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल है N A C L K C L का। आपने अभी एन ए ओ एच के बारे में पढ़ा, एन ए ओ एच क्या है? स्ट्रॉन्ग बेस है। वहीं एच सी एल के बारे में पढ़ा, ये क्या है? स्ट्रॉन्ग ACID है। जब ये रिएक्ट करेंगे तो ये देंगे N A C L plus H two O water, ठीक है। एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, जब ऐसी रिएक्शन होती है तो थोड़ी एनर्जी भी निकलती है। एंड अब आप देख रहे हो यहाँ पे बन गया सॉल्ट। सॉल्ट क्या होता है? न्यूट्रल होता है, मतलब अब बराबर हो गए ना, इसको आयन इक्वल मिल गया, इसको जरूरत नहीं है कुछ एक्स्ट्रा की, तो ये ना तो एसिडिक नेचर शो करेगा ना बेसिक नेचर शो करेगा। तो इसीलिए इस टाइप की रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोला जाता है, जो कि आप आगे पढ़ोगे जब ACID एंड Bases की रिएक्शन पढ़ोगे तब आपको ये पढ़नी है, ठीक है। तो बच्चों अब हम डिस्कस कर लेते हैं indicators के बारे में। इंडिकेटर ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि अपनी कलर और स्मेल को चेंज कर लेते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटेंस में। जैसे कि रियल लाइफ में इंडिकेटर हमें बताते हैं कि हमें किस साइड को मुड़ना है, लेफ्ट या राइट, वैसे ही केमिस्ट्री में इंडिकेटर हमें बताते हैं कोई भी सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है नेचर में। तो इसीलिए indicators बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है केमिस्ट्री में। बच्चों तीन टाइप के indicators होते हैं, पहले हो गए नेचुरल indicators, दूसरे सिंथेटिक indicators एंड थर्ड हो गए ऑल्फैक्टरी indicators. नेचुरल indicators हमें प्लांट से मिलते हैं, वहीं सिंथेटिक indicators हम लैब में सिंथेसाइज करते हैं। नेचुरल indicators के एग्जाम्पल, सबसे पहला एग्जाम्पल जो कि आपने प्रॉपर्टीज़ में ही पढ़ा था, लिटमस हो गया। लिटमस कहाँ से मिलता है वो मैं आपको अभी बताऊंगा थोड़ी देर में।
इसका सेकंड एग्जांपल है red cabbage leaves extract, flower of hydrangea plant and fourth हो गया टर्मरिक। तो ये चार एग्जाम्पल हैं नेचुरल indicators के। Then फिर सिंथेटिक indicators में आ जाता है मिथाइल ऑरेंज, नेफ्थलीन। फिनोफ्थलीन का आपने एग्जाम्पल देखा होगा कि जितने भी पब्लिक टॉयलेट्स होते हैं वहाँ पे गोलियाँ डली होती हैं वो टॉयलेट में, तो वो फिनोफ्थलीन की ही गोलियाँ होती हैं। वो क्या करते हैं, स्मेल नहीं आने देती, जो भी यूरिन की स्मेल होती है ना वो नहीं आने देती, बस ये काम होता है इसका, क्योंकि रिएक्शन होती रहती है। एंड ऑल फैक्ट्री indicators में बच्चों ये बेसिकली हमें ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि हमें डिफरेंट ऑर्डर देते हैं acid में एंड Bases में, ध्यान रखना। इसके एग्जाम्पल हम अभी नीचे दी हुई टेबल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा लिटमस के बारे में। बच्चों लिटमस एक केमिकल है जो कि हमें एक एसोसिएशन होती है, एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है लाइकेन की, उनसे हमें मिलता है। लाइकेन हमें साफ़ सुथरी जगहों पे ही देखने को मिलते हैं जहाँ पॉल्यूशन होगा, स्पेसिफिकली जहाँ एस ओ टू की मात्रा ज़्यादा होगी वहाँ ये नहीं मिलेंगे, ध्यान रखना। लाइकेन कहाँ नहीं मिलेंगे, जहाँ एस ओ टू की मात्रा ज़्यादा होगी। एंड इतना ही है, बाकी तो आपने क्लास सेवन्थ में पढ़ ही लिया था, यहाँ हमारे काम का नहीं है तो हम डिस्कस भी नहीं करेंगे लाइकेन के बारे में ज़्यादा, ठीक है बच्चों। मिथाइल ऑरेंज भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है केमिस्ट्री लैब्स में, जब आप करोगे तो तब आपको पता चलेगा। क्लास इलेवेंथ में I hope आपको यूज़ करने को मिल जाए अगर आप साइंस लेते हो तो। अब हम टेबल में डिस्कस कर लेते हैं indicators के बारे में। तो बच्चों नेचुरल इंडिकेटर के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया था, लिटमस हो गया, रेड कैबेज लीफ एक्सट्रैक्ट हो गया, फ्लावर ऑफ हाइड्रेंजिया प्लांट हो गया, टर्मरिक हो गया। अब लिटमस क्या है, ये एसिडिक सॉल्यूशन में रेड हो जाएगा एंड बेसिक में ब्लू हो जाएगा, ठीक है। मतलब वो ये ब्लू लिटमस को रेड में करेगा या रेड को ब्लू में करेगा, दो में से एक चीज़ होगा। वहीं कैबेज लीफ एक्सट्रैक्ट जो है वो एसिडिक में रेड रहेगा, बेसिक में ग्रीन रहेगा, ठीक है। हाइड्रेंजिया प्लांट के केस में एसिडिक में ब्लू रहेगा, बेसिक में पिंक रहेगा। तो कलरेशन आपको याद रखनी है, याद ना हो तो दो चीज़ें याद कर लेना, एक तो लिटमस का यूज़ याद कर लेना और ये रेड कैबेज लीफ एक्सट्रैक्ट का, क्योंकि इससे लास्ट ईयर ही एग्जाम में क्वेश्चन आया था, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। टर्मरिक में कोई चेंज नहीं होगा एसिडिक उसमें, एंड बेसिक सॉल्यूशन में चेंज हो जाएगा रेड कलर में, ठीक है। अब बच्चों सिंथेटिक indicators दो हैं, फिनोप्थिलीन हो गया, मिथाइल ऑरेंज हो गया। फिनोप्थिलीन कलरलेस रहता है एसिडिक में, वहीं बेसिक में पिंक हो जाता है, ठीक है। एंड एक बात आपको पता होनी चाहिए, एक फैक्ट है, जो हमारा यूरिन होता है ना वो स्लाइटली एसिडिक होता है, उसका पीएच थोड़ा कम होता है। इसी वजह से जब आप अगर पब्लिक टॉयलेट में कभी गए होंगे तो आपने देखा होगा जो फिनोप्थिलीन की गोली होती है वो ना वाइटिश कलर की ही रहती है, आपको पिंक कलर कभी देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको मिलती है वो गोली, जैसे मार्केट वगैरह में मिल जाती है, आप करके देख सकते हो। कुछ भी बेस, जैसे इनो है, मैंने आपको बताया था ना इनो, इनो एक बेस है, इनो का एक सॉल्यूशन बनाओ पानी में मिक्स करके एंड उसको डालो, आपको कलर चेंज दिख जाएगा, ठीक है। वैसे तो ये लेबोरेटरी में करने की काम है, लेकिन हार्मफुल नहीं है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, इसलिए कर सकते हो। फिर भी थोड़ा प्रिकॉशन के साथ कर लेना अगर करो तो।
देन आते हैं ऑल्फैक्टरी indicators. बच्चों जब भी ऑल्फैक्टरी टर्म यूज़ हो तो समझ लेना स्मेल की बात हो रही है। पहला इंडिकेटर है अनियन। अनियन के एक कैरेक्टरिस्टिक स्मेल होती है एसिडिक सॉल्यूशन में, वहीं बेसिक में कोई स्मेल नहीं होती। सेम वेनिला एसेंस में इसकी स्मेल रिटेन रहती है एसिडिक सॉल्यूशन में, एंड जो बेसिक सॉल्यूशन है वहाँ पे इसकी कोई स्मेल ही नहीं होती, ठीक है। क्लोव क्लोव ऑयल हो गया, तो जो क्लोव ऑयल की जो है स्मेल स्मेल रहती है एसिडिक सॉल्यूशन में, लेकिन बेसिक में स्मेल चली जाती है। तो बच्चों ये रहे आपके सभी indicators. इसी के साथ ये लेक्चर ओवर होता है। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं किया है तो, एंड अपने फ्रेंड्स को भी बोल देना। एंड जो भी आपके डाउट होंगे वो आपको कमेंट में पूछ लेने हैं, या फिर आप मुझे टेलीग्राम पर पीएम कर सकते हो और इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। बाकी अगर आप वहाँ पे अवेलेबल हो तो फॉलो ज़रूर कर लेना दोनों जगह। धन्यवाद।